नमस्कार, बहुत स्वागत आपका Desi Bharat के इस महामंच पर। मेरा नाम धर्म दुबे है और आज हमारे चैनल की शुरुआत इस वीडियो से करते हैं। सुबह से ही एक वीडियो बहुत ही तेजी से वायरल हुआ है, जिसे कुछ देर पहले भोजपुरी सिनेमा के superstar record machine Pawan Singh साहब ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर किया है। इस वीडियो में आप देख पा रहे हैं कि Pawan Singh जी किस तरीके से ईश्वर की आराधना कर रहे हैं। जी हाँ, सुबह सुबह उठे हैं, नहा धो करके भगवान का पूजा पाठ कर रहे हैं। मैंने बड़े करीब से भगवान की इन सारी तस्वीरों को देखने की कोशिश की तो मैंने पाया कि लक्ष्मी जी भी विराजमान हैं, सरस्वती जी भी विराजमान हैं, शंकर भगवान भी विराजमान हैं और श्री कृष्ण जी भी विराजमान हैं। अच्छा खासा पूरा का पूरा एक मंदिर सजा रखा है पवन जी ने अपने साथ। अच्छा, विजुअल देखकर लग रहा है कि Pawan Singh जी अपने घर में नहीं हैं, किसी होटल में हैं, किसी होटल के रूम में हैं। सुबह सुबह नहा धो करके पूजा पाठ कर रहे हैं और अपने काम की तरफ अब थोड़ी देर में निकल भी जाएंगे। खास बात देखने लायक ये है कि दोस्तों, ये जो पूजा चल रही है, जिन तस्वीरों की पूजा की जा रही है, जिन भगवानों की पूजा पवन जी द्वारा की जा रही है, ये मुझे नहीं लगता कि होटल वालों ने मंदिर बनाया होगा इस तरह का। यानी इन सभी देवताओं को, देवियों को पवन जी अपने साथ ही रखते हैं। जहाँ कहीं भी बाहर जाते हैं तो जहाँ ठहरते हैं खुद ही अपने मंदिर की स्थापना कर देते हैं और रोज़ाना इस तरह से पूजा करते हैं। तो वीडियो में आप देख ही पा रहे हैं कि किस तरीके से पवन जी ने पूजा की है, आराधना की है और अब सीधे अपने काम पर निकल जाएंगे। काम पर मतलब हर हर HarHarGange फिल्म की शूटिंग पर चले जाएंगे, जो कि बनारस में काफ़ी दिनों से चल रही है। अभिषेक श्रीवास्तव इस फिल्म के प्रोड्यूसर हैं, जबकि चंदन उपाध्याय जी इस फिल्म का डायरेक्शन कर रहे हैं और साउथ के प्रख्यात विलन हैं अमित शुक्ला, वो भी इस फिल्म में हैं। कल्लू जी ने अभी तक पवन जी को शायद ज्वाइन नहीं किया है, क्योंकि तस्वीरें वीडियोस तो नहीं आई हैं, लेकिन कल्लू जी भी एक स्पेशल गेस्ट अपीयरेंस में इस फिल्म में दिखने वाले हैं। फिलहाल ये वीडियो का निर्माण हमने सिर्फ इस वजह से किया कि पवन जी जहां भी होते हैं अपने साथ अपने देवी देवताओं को भी रखते हैं और सरस्वती जी, लक्ष्मी जी, गणेश जी, शंकर भगवान की पूजा करने के बाद ही छोड़ते हैं अपना ठिकाना और मंजिल की तरफ, काम की तरफ निकलते हैं। मैं इस वीडियो को देखकर इतना ज़्यादा प्रसन्न हूं दोस्तों कि मैं क्या बताऊं। आप कितने हैं इन बातों का जिक्र कमेंट बॉक्स में करके लिखिएगा। इस तरह की खबरों के लिए आप बने रहें Desi Bharat के साथ। नमस्कार।